आज हम आए है सूरत के सबसे फेमस डुमस में लशकरी भजिया हाउस में और ये डुमस का मोस्ट फेमस भजिया हाउस है तो आज हम आए है मेरी ममी की स्कूल फ्रेंड्स के साथ तो मेरी ममी की स्कूल फ्रेंड्स मुंबई और USA से सूरत घूमने आई है और जब सूरत घूमने आए तो लशकरी भजिया तो बनता ही है और सुरतियों का तो ट्रेडिशन है कि संदे को डूमस मीच घूमो और लशकरी भजिया खाओ बट आई मस्से लशकरी भजिया इस वन अफ दे बेस्ट भजिया आप एक बार खाओगे तो यू विल नाट अबल तो रेजिस्ट और यहां पे सारे लोग डिसकुशन कर रहे है कि कौन से भजिया ओर किये जाए बिकोज दे वर यूज वराइटी बहुत सारी वराइटी के भजिये थे तो यहां पे यही डिसकुशन चालू है और यह है शैला आंटी शैला आंटी मुझे पूछ रही थी कि ओर दे दिया और यहां पे बस हभी हम ओर देने जा रहे है यहां पे आपको वीकडेस में भी बहुत भीड मिलेगी यहां पे हमने काफी सारे वराइटी के पकॉड़े भजिये और किये बट यहां का सबसे तमाटर की पूरी टमाटर के जो भजिय होते उसको यहां पर टमाटर पूरी बोलते हैं और second best है कन की पूरी आपको सूरत के डुमस में टमाटर की पूरी जो मिलती है वो आपको पूरे सूरत में कहीं नहीं मिलेगी और जो टमाटर के भजिय है वो only सूरत की speciality है तो यहाँ पे हमने आलू बड़े भी ओर्डर किये बहुत ही टेस्टी आलू बड़े थे और ये देखिए ऐसे बनते हैं टमाटर के भजीए जिसको टमाटर पूरी बोलते हैं टमाटर के ऊपर चत्नी लगा के उसको फ्राई करते हैं मेरा सबसे फेवरेट है टमाटर के भजी है और जो टमाटर पूरी है वो ओडर पे बनाते मतलब आप जब ओडर दोगे तो आपके सामने गरम गरम टमाटर की पूरी बना के देगे तो जब तक हमारी टमाटर की पूरी बन रही है अमने आलो वड़ा का ओडर दिया और टमाटर पूरी आएमस से सबको इतनी अच्छी लगी और सेकेंड बेस था आलो वड़ा और कन की पूरी तो यहाँ पे देखिए आप गरमा गरम भजीये बन रहे हैं और इनकी कॉलिटी भ खाते बटाटर वड़ा उससे तो बहुत ही डिफरेंट है और पकोड़े का ओडर तो हमने दे दिया और जब तक पकोड़े आ रहे तब तक सारे लोग यहाँ पे बैटके बस पकोड़े का इंतजार कर रहे हैं क्योंकि हमने डुमस के पकोड़े के बारे में इतना बोला है क यहां पे सब लोग द्वेट कर रहें कि डुमस के पकोड़े है क्या और यह देखिए हमारे गरम गरम आलू के पकोड़े बन गए और मेरी मम्मी यहां पे पकोड़ा लेके सबको खिलाने जा रही है और आलू वड़ा के बाद यहां पे मेरे मोस्ट फेवरेट टमाटर की पू इसके अंदर जो यह चटनी का स्वाद होता है देट्स दी बेस्ट और यह है टमाटर के पकोड़े के मन गम ता दिव सोचे मन गम ती रात जहे के मन गम तो मीत मारो और यह है लीना आंटी and that's जोती आंटी, इला आंटी और लता आंटी रिस साइड में है प्रीती आंटी, सुची आंटी और शैला आंटी सारे स्कूल फ्रेंट्स काफी इंजोई करे और सब को डुमाज के पकोड़े बहुत ही अच्छे लगे के मन गम ता दिव सोचे मन गम ती रात छे के मन गम तो मीत मारो मारी आस बास छे के मारा मन मा जीनो जीनो आथाय छे रिशों में आखो मा भीनो भीनो छावाय छे रिशों के तारा नामे आजिवतर करवानी बात छे के मन गम ता दिव सोचे मन गम ती रात छे यहां पर पकोड़े खाके हो गया और सबने बहुत ही इंजॉय किया और मोस्टली सबने टमाटर पूरी इंजॉय की और यह है डुमस यहां से आप डुमस भी जा सकते और लशकरी भजिया है वो डुमस भी जहां से स्टार्ट होता है बस वहां पर ही आपको लशकरी भजिय मिल जाएगा और सबने टमाटर पूरी कंद पूरी और बटाटे वड़े बहुत ही इंजॉय किये के मन गम ता दिव सोचे मन गम ती रात छे के मन गम तो मीत मारो मारी आस पास छे के मारा मन मा जीनो जीनो आधा इछे देशों में लशकरी भजिया इंजॉय करने के बाद अब हम आये हैं सूरत के मोस्ट पेमस और सबसे पुराने कोको सेंटर एवन कोको में ये सूरत का सबसे पुरान और फर्स्ट कोको सेंटर है जिनों ने सूरत में कोको स्टार्ट किया और आप एक बार यहां का कोको पियोगे तो आपको कहीं का अच्छा नहीं लगेगा और सूरत में ऑथेंटिक कोको एवन कोको ही है अभी तो काफी सारे लोगों सरत कर दिया है बद सूरत में को को स्टार्ट करने वाले वाले एवं कोको है तो जब मेरी ममी के मजonstीum Mumbai हो यूई ससे आई हैं तो उनको को और यहां पर हमारा कोको बन रहा है और यह अंकल बहुत ही स्वीट अंकल है और यह देखिए यहां पर ऐसे गलास में पहले बरफ डालते हैं और उसके बाद जो यह थिक वाला मिलक शेक है यह गलास में जाएगा और उसको बनाने का तरीका ही बहुत ही अलग है गुलाल और आपने देखा यह कोको कैसे बनता है कितना यूनिक तरीके से पहले बरफ डालते हैं उसके बाद थिक कोको डालते हैं और चमत से हिलाते हैं वो एक तरम डिफरेंट स्टाइल है और यहां पर सबको कोको सर्व हो रहा है और सबको कोको बहुत ही अच्छा लगा कोको भी सूरत का एक one of the best drink है और सबसे पुराना और authentic है तो आप सूरत आईए तो आप जरूर एवन का कोको और लशकरी भजिया खाना मत बूलना और यहां पे मेरी ममी की फ्रेंज ने कोको भी बहुत ही इंजॉय किया अब कोको पीने के बाद हम सब घर की और निकल पड़ अगि तो, keep watching!